हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं Dineshwar Maharaj आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं आप सबको एक बात बताना चाहूंगा। काफी लोग हैं जो बोलते हैं मैं अपने ग्रह से बहुत परेशान हूं और मेरे ऊपर राहु का भी असर है, केतु का भी है, शनि का भी है, मतलब सारे ग्रहों से परेशान है ये। तो उनको करना क्या है, मैं उनके लिए एक टोटका लेकर आया हूं जिसे करने मात्र से ये ग्रह शांत हो जाएगा और इनका कार्य भी आगे बनना चालू हो जाएगा और जितने भी ग्रह हैं इनसे खुश हो जाएंगे। देखिए, लाइफ में हर एक प्रॉब्लम में कुछ ना कुछ कमियां होती है, हमारे अंदर कमियां होती हैं जिसके कारण हमें भोगना पड़ता है। अब भोगना पड़ता है मतलब कि हमें डर डर की ठोकरें खानी पड़ती हैं, सारी चीजें हमारे साथ में हो जाती है। तो ये टोटका क्या है मैं आप सबको बताना चाहूंगा, जिसे आप करें। मात्र नौ हफ्ते करने हैं। नौ हफ्ते मतलब मंडे, एक मंडे, दो मंडे, नौ मंडे आपको करने हैं। मंडे मंडे सोमवार का दिन रहेगा। आपको पंचामृत बनाना है और वो किस तरीके से बनेगा वो मैं आप सबको बता देता हूं। दूध, दही, घी, शहद और गौमूत्र। फिर एक बार बता देता हूं, दूध, दही, घी, शहद, गौमूत्र, इन सब से आप पंचामृत बना लेना है। और गुलाब का फूल जो होता है उसका पत्ता, जो गुलाब का जो लाल लाल जो गुलाब के फूलों का पत्ता एक एक तोड़ के उसके अंदर मिक्स कर लेना है आपको। सोमवार के दिन शाम के टाइम पे शिव मंदिर में जाना है, उस पंचामृत से उनको नहलाना है। अब नहलाने से पहले क्या करना है, उस पंचामृत से अपने ऊपर से ग्यारह बार आपको उतारा करना है। अपने शरीर से ग्यारह बार उतारा करना है। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ऐसा मंत्र बोलते हुए आपको ग्यारह बार उतारा करना है। फिर उस शिवलिंग पे जाना है, उसे शिवलिंग के ऊपर से पूरे हाथ से अपने नहलाइए उनको। नहलाने के बाद साफ सुथरे पानी को लेकर उन्हें धो दीजिए, पूरी तरह से उनको स्नान करा दीजिए, साफ सुथरा कर दीजिए। फिर एक देसी घी का एक दीपक जलाइए वहां पर, और वहां पे दस मिनट बैठकर आप निवेदन करें कि मेरे ऊपर जो ग्रहों का लेन देन है उसे आप समाप्त करें। हम पापी हैं, हम किस तरीके से आपसे निवेदन करें ये भी हमें नहीं करने आता, परंतु जो मेरे ऊपर कष्ट है उसे उसका निवारण करें। बस इतना ही निवेदन करना चाहूंगा मैं। दोस्तों, पहले हफ्ते से आपको असर होना चालू हो जाएगा, आपका जो शुभ संकेत है उसी दिन से मिलना चालू हो जाएगा आपको। और आपको नौ हफ्ते ये करने से, नौ मंडे करने से आपके ऊपर से ग्रह दोष का सारा निवारण हो जाएगा, ग्रह शांत हो जाएगा और आपका काम बनना स्टार्ट हो जाएगा। आप हर एक कार्य क्षेत्र में तरक्की के शिखर पे चढ़ना स्टार्ट हो जाएंगे। यहां तक नौ हफ्ते की बात है। अगर आप इस चीज को, इस टोटके को अपने लाइफ टाइम तक करेंगे तो इतना ध्यान में रखना, कभी भी कोई भी बुरी चीज, पनौतियां या ग्रह दोष आपको कभी परेशान नहीं करेंगे। आप तरक्की की सीढ़ियों पे चढ़ते जाएंगे और हमेशा तरक्की की तरफ बढ़ते जाएंगे आप। और दोस्तों, ये वीडियो आप सबको पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much. जय माता दी।